अस्सलाम वालेकुम साथियों, आदाब। एक बात, बहुत ज़रूरी बात के लिए आज आपके बीच में लाइव आया हूँ। आज देख रहा हूँ कि अखबार में एक नेता द्वारा एक फर्जी खबर डलवाई गई और उस खबर को उनके समर्थक बहुत शेयर कर रहे हैं। तो उस चीज़ पे मैं रोक लगाना चाहता हूँ कि गंगोह विधानसभा पे मजबूती से चुनाव लड़ेंगे। हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री जयंत चौधरी जी ने हमसे कहा है गंगोह से इलेक्शन लड़ने के लिए, तो हम मजबूती से चुनाव लड़ेंगे, गठबंधन से चुनाव लड़ेंगे। आने वाले उत्तर प्रदेश सरकार के अंदर मजबूत हिस्सेदारी के साथ अखिलेश जी की सरकार बनवाने का काम जयंत भैया की कयादत में पश्चिम के लोग करने करेंगे। और रही बात गंगोह की, तो इंशाअल्लाह गंगोह से हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री जयंत चौधरी जी ने हमसे कहा है यहाँ इलेक्शन लड़ने के लिए, हमसे कहा है यहाँ तैयारी करने के लिए। हम लोग उन्हीं की बात पर अटल हैं और इंशाअल्लाह चुनाव लड़ेंगे। बेबुनियाद और झूठी और फर्जी खबरों को चला करके कुछ लोग सुर्खियां बटोरने की कोशिश कर रहे हैं। अखिलेश जी से मुलाकात सभी लोगों की होती है, लेकिन किसी भी पार्टी को अभी किसी भी व्यक्ति को कोई हरी झंडी किसी के द्वारा नहीं दी गई। और मैं अखबार वालों से भी कहना चाहता हूं, जो अखबार वाले फर्जी खबरें चला रहे हैं कि हमारे पास पैसा नहीं है आपको देने के लिए, लेकिन जब इंशाअल्लाह हम लोग जीतेंगे जब तो आप हमें छापेंगे, अभी आप हमें नहीं छाप रहे हैं। और कोई बात नहीं, हमारे जनता देख रही है, हमारी सोशल मीडिया बहुत स्ट्रांग है, वो हम इसके माध्यम से लोगों तक अपना मैसेज पहुंचाएंगे। इसलिए मैं सभी कार्यकर्ताओं से और सभी लोगों से अनुरोध करता हूं कि किसी भी फर्जी खबर पर या किसी भी फेक न्यूज पर बिल्कुल यकीन ना करें। ये गोदी मीडिया है, इनका मकसद है भाजपा को किस तरीके से यहां जिताना और फांसीवादी ताकतों को मजबूत करना। इनकी बातों पर ध्यान ना दिया जाए, अपने चुनाव की तैयारी की जाए। हम 24 घंटे जनता के बीच में, 24 घंटे पब्लिक के बीच में। दो ही दिन पूर्व गंगोह के अंदर बहुत बड़ा जलसा आप लोगों ने सिर्फ कस्बे का करा था। इंशाअल्लाह बहुत जल्द राष्ट्रीय अध्यक्ष श्री जयंत चौधरी जी का प्रोग्राम हम गंगोह लाएंगे और उसके अंदर पूरे पश्चिम का सबसे बड़ा प्रोग्राम कराने की हम लोग कोशिश करेंगे। ये इतिहास जानता है, इतिहास गवाह है कि गंगोह ब्लॉक के अंदर हम हमेशा से उन ताकतों से मजबूत रहे हैं जो हमारे सामने टिकट मांगने की कोशिश कर रहे हैं। मैं उनसे भी कहना चाहता हूं कि हमले हमारे पर ना करते हुए, मैं उनसे भी इसी बात का अनुरोध करना चाहता हूं कि हमले हमारे पर ना करें, भारतीय जनता पार्टी पर करें, क्योंकि चुनाव भारतीय जनता पार्टी से है सीधा सीधा। ये वक्त सबको इकट्ठा होकर चुनाव लड़ने का है। पिछली बार भी कुछ लोगों ने गठबंधन धर्म नहीं निभाया था और समाजवादी पार्टी के साथ धोखा करके अखिलेश जी को नुकसान पहुंचाने का काम करा था। मैं दोबारा उन्हीं लोगों से पुनः अनुरोध करूंगा कि इस बार के चुनाव के अंदर गठबंधन का धर्म निभाइए, फर्जी खबरें ना चलाइए। अखिलेश जी की सरकार उत्तर प्रदेश में हमें बनानी है। जयंत भैया की कयादत में पश्चिम के अंदर चुनाव लड़ाया जाएगा और राष्ट्रीय लोकदल और समाजवादी पार्टी की मजबूत सरकार हम उत्तर प्रदेश में देने का काम करेंगे। बस मैं अपने कार्यकर्ताओं से, अपने भाइयों से, अपने परिवार वालों से इतना ही कहूंगा कि सब लोग चुनाव में लड़ जाइए, लग जाइए। इंशाअल्लाह चुनाव लड़ा जाएगा, मजबूती से लड़ा जाएगा और चुनाव गंगोह विधानसभा का जीता भी जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।